हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CIVILS EDUCATION में। आज के राइटिंग प्रैक्टिस सेशन में दो क्वेश्चन करेंगे हम लोग, एक क्वेश्चन नंबर टू और क्वेश्चन नंबर थ्री। ठीक है, क्वेश्चन नंबर वन हम लोगों ने किया था, आ, पिछले वीडियो में किया था। यहाँ पे दो क्वेश्चन करेंगे, एक हिस्ट्री का एक ज्योग्राफी का। ठीक है, GS-1 से ही है दोनों क्वेश्चन। GS-1 में क्या क्या आता है? हिस्ट्री आता है और ज्योग्राफी आता है, इंडियन ज्योग्राफी और वर्ल्ड ज्योग्राफी। ठीक है, वर्ल्ड ज्योग्राफी, इसके साथ साथ इंडियन आर्ट और कल्चर, इंडियन आर्ट और कल्चर, और एक टॉपिक और होता है इसमें इंडियन सोसाइटी। ठीक है, भारतीय समाज। कल मैंने आपको एक वीडियो पोस्ट किया था जिसमें हम लोगों ने सारे जो डायरेक्टिव वर्ड्स होते हैं, पोछल्ले शब्द होते हैं जो प्रश्न के अंत में लिखे रहते हैं, जैसे चर्चा करो या फिर विश्लेषण कीजिए या मूल्यांकन कीजिए, इस तरह का जो जो सारे शब्द होते हैं इन पे एक वीडियो हो चुका है, उनको आप लोग एक बार ज़रूर देखिए। ठीक है, वो देखने के लिए मैं इसलिए बोल रहा हूँ ताकि जब तक आप इन सब शब्दों का मतलब नहीं जानेंगे तब तक आप सही उत्तर नहीं लिख पाएंगे। जो डिमांड रहेगी क्वेश्चन की, उस डिमांड को आप फुलफिल नहीं कर पाएंगे। तो जिन लोगों ने नहीं देखा है तो वो देख लें, जिनको आता है कोई बात नहीं, जिनको कन्फ्यूजन रहता है तो वो ज़रूर देखें। ठीक है, ताकि बहुत सारी चीज़ें उसमें क्लियर हो जाती हैं। मैंने उसमें ये भी बताया है कि एक बेहतर उत्तर लिखने के लिए क्या-क्या चीज़ें हम लोगों को ध्यान में रखना होता है। तो इस क्वेश्चन को शुरू करते हैं फिर। और शुरू करने से पहले हम लोगों को कौन सी बातों पर ध्यान रखना चाहिए, ये कल हम लोगों ने डिस्कस किया था। अब यहाँ पे फिर से रिकॉल कीजिए, ठीक है, सारी चीज़ों को। पहला स्टेप था कि सबसे पहले आपको क्वेश्चन पढ़ना है। ठीक है, क्वेश्चन को समझना है। क्वेश्चन को समझने के बाद उसको छोटे-छोटे भागों में तोड़ लेना है। यानी सब क्वेश्चन जो होते हैं, क्वेश्चन के अंदर जो सब क्वेश्चंस होते हैं या फिर सब पार्ट होते हैं या फिर उनमें कोई रिलेशन होता है, इनको आपको अलग-अलग कर लेना होता है। जैसे क्वेश्चन पढ़िए, ईस्ट इंडिया कंपनी के संदर्भ में भारत के राजनीतिक परिदृश्य को आकार देने में कर्नाटक वॉर जो थी, कर्नाटक युद्धों की भूमिका पर चर्चा करना है। ठीक है, यहाँ पर चर्चा करो लिखा है, चर्चा कीजिए लिखा है। ठीक है, कोई इशू नहीं, चर्चा करना मतलब आपको जो भी जानकारी है क्वेश्चन के संबंधित वो आपको यहाँ पे इंटेल करना है। और ये क्वेश्चन देखो एक स्टेटमेंट में है, तो इस क्वेश्चन को आप पहले तोड़ लीजिए। आप यानी लेआउट में क्या क्या लिखेंगे, लेआउट में आप यहाँ पे दो तीन लाइन में सबसे पहले इंट्रो देंगे, है ना, यानी परिचय दे देंगे। ठीक है, इसको इंट्रो बोल लीजिए, परिचय बोल लीजिए या फिर भूमिका बोल लीजिए। अब यहाँ पे जो दूसरा पार्ट है मेन बॉडी, मेन बॉडी में आपको क्या लिखना है। अब देखिए मेन बॉडी का तो यहाँ पे हमें पता है कि कर्नाटक युद्धों का उस समय तात्कालिक राजनीतिक परिदृश्य पर क्या प्रभाव पड़ा, ये लिखना है, यानी भूमिका लिखना है। ठीक है, एक तो है, एक तो भूमिका होगी, और दूसरी चीज़ यहाँ पे क्या है, आपको ये जो कर्नाटक युद्ध लिखें इनके बारे में भी चर्चा करना है। जो हम लोग तीन कर्नाटक वार पढ़े हैं, मैं अभी सब बताऊंगा आपको, तीन कर्नाटक वॉर पढ़े हैं, इनको भी आपको ये जो मुख्य भूमिका से पहले कर्नाटक वॉर के बारे में बता देना है। ये तीन युद्ध हुए, अलग-अलग संधियों के द्वारा ख़त्म हुए और क्या-क्या रिजल्ट आया। उसके बाद आप शुरू करेंगे, यानी इंट्रोडक्शन के बाद आपका दूसरा पार्ट रहेगा कर्नाटक युद्धों के बारे में लिखना। ठीक है, कर्नाटक युद्ध लिखेंगे आप दूसरे स्टेप में। मैं यहाँ पे एक लेआउट बना दे रहा हूँ। सबसे पहले आपका इंट्रोडक्शन रहेगा, ठीक है, दो तीन लाइनों में। मेन बॉडी में आपका रहेगा, पैरा में रहेगा सब। मेन बॉडी में आपका सबसे पहले एक पैरा में मेन बॉडी के एक पैरा में कर्नाटक युद्धों के बारे में बताएंगे, ये जो तीन वॉर हुई हैं, ठीक है। और मेन बॉडी के, ये मेन बॉडी है, मेन बॉडी के दूसरे पैराग्राफ में आप पूरी भूमिका बताएंगे कि कर्नाटक युद्धों ने भारत के राजनीतिक परिदृश्य को किस प्रकार से अफेक्ट किया था। ये आपका मेन बॉडी का दूसरा पैराग्राफ हो जाएगा। और लास्ट में आपको कॉन्क्लूजन लिख देना है, निष्कर्ष लिख देना है। इतनी बातें क्लियर है। जैसे अगर ओवरऑल पिक्चर की बात करें तो कर्नाटक युद्ध क्या है? कर्नाटक युद्ध ये सीरीज ऑफ मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट है, है ना, सैन्य संघर्षों की एक श्रृंखला थी जो अलग अलग समय पर हुई। इसमें बहुत सारी पार्टियां इन्वॉल्व थीं, बहुत सारी शक्तियां इन्वॉल्व थीं। जैसे फ्रांस की ईस्ट इंडिया कंपनी भी इन्वॉल्व थी, ब्रिटिश की जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी वो भी इन्वॉल्व थी, मुगल के सम्राट थे, हैदराबाद के निज़ाम भी थे, और कर्नाटक के नवाब थे, बंगाल के नवाब थे, मराठे भी थे, है ना। और सब अपने अपने डोमिनेंस के लिए लड़ रहे थे। कुछ स्थानीय शक्तियों की तरफ से फ्रेंच समर्थन कर रहा था और कुछ स्थानीय शक्तियों की तरफ से ब्रिटिश समर्थन कर रहा था। और अंत में जो आप रिजल्ट पाते हैं, अंत में रिजल्ट क्या पाते हैं, यहाँ पे ब्रिटिश, यहाँ पे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की जीत हो जाती है, है ना। और फाइनली ब्रिटिश राज यहाँ पे स्थापित हो जाता है। और फ्रांस ने जितने भी रास्ते बनाए थे अपने शासन के लिए, अपने प्रशासन के लिए, अपने साम्राज्य के लिए, उन पर अंतिम, अंतिम रूप से डोमिनेंस किसका हो गया, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का। यानी फाइनली यहाँ पे ब्रिटिश राज की स्थापना हो जाती है, है ना। ब्रिटिश राज की स्थापना के यहाँ पे एक मार्ग खुल जाता है। ये जो तीसरा कर्नाटक वॉर था ये सत्रह सौ तिरसठ में ख़त्म हो जाता है। और सत्रह सौ चौंसठ में आपको पता है क्या है, बक्सर, है ना, बक्सर का युद्ध। तो यहाँ पे ब्रिटिश राज की स्थापना तो कर्नाटक वॉर ने कर ही दी थी। और फिर सत्रह सौ चौंसठ में जब बक्सर होता है तो यहाँ पे भी पूरी तरीके से अंग्रेजी शासन, अंग्रेजी शासन स्थापित हो जाता है। तो आप यहाँ पे इंट्रोडक्शन में क्या लिखेंगे, आपको दो तीन बातें लिखना है। और ये जो इंट्रोडक्शन है, प्रस्तावना है, इसको हेडिंग बना के नहीं लिखना है, ठीक है। तो आप यहाँ पे इंट्रोडक्शन में लिखिए कि ये जो कर्नाटक युद्ध थे, कर्नाटक युद्ध भारतीय राजनीतिक परिदृश्य पर इनका महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ा। और इसमें जो शामिल शक्तियाँ थीं उनको भी लिख दीजिए कि ईस्ट इंडिया कम फ्रांस की जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी, ब्रिटेन की ईस्ट इंडिया कंपनी थी, और भारतीय शक्तियों के मध्य, भारतीय शक्तियों के शक्तियों के बीच लड़े गए ये सैन्य संघर्षों की एक श्रृंखला थी, एक चेन ऑफ मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट थी। इस तरीके से आप दो लाइन बना के यहाँ पे लिख सकते हैं इंट्रोडक्शन, ठीक है। अब मेन बॉडी पे आ जाइए। मेन बॉडी में आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको जो तीन कर्नाटक युद्ध हुए उनके बारे में बताना है। फर्स्ट कर्नाटक वॉर जो थे, कई बार हम लोग पढ़े यहाँ पे, प्रीलिम के फैक्ट भी आपके तैयार होते रहेंगे। सत्रह सौ छियालीस से सत्रह सौ अड़तालीस हुआ था, ठीक है। ये ओवरऑल आप याद रखिए, सत्रह सौ छियालीस से सत्रह सौ तिरसठ। अभी देखा आपने, सत्रह सौ तिरसठ। तो पहला वॉर जो हुआ वो सत्रह सौ छियालीस से सत्रह सौ अड़तालीस, दो साल चला, ठीक है। और इस, इसके जो रीज़न रहे हैं और जो इसका रिजल्ट निकला, बस यही लिखना है। ये था क्या? ये एंग्लो फ्रांसीसी युद्ध था, ठीक है, इंग्लिश और फ्रेंच युद्ध था। इसको ख़त्म किया गया था एक्सला चापल की संधि से, एक्सला चापल की संधि से इसको ख़त्म कर दिया गया था। आपको संक्षेप में तीनों युद्ध लिख देना है, ठीक है। बाकी जो आपका मुख्य भाग है क्वेश्चन का, वो अफेक्ट बताना है कि अफेक्ट क्या पड़ा। तो यहाँ पे इन शॉर्ट हम लोग यहाँ पे तीनों वॉर के बारे में लिख दे रहे हैं। सेकंड, सेकंड कर्नाटक वॉर जो हुआ वो अगले साल ही हुआ शुरू, सत्रह सौ अड़तालीस में ख़त्म हो गया था पहला, सत्रह सौ उनचास में शुरू होता है सत्रह सौ चौवन तक, ठीक है, सत्रह सौ चौवन तक। और लड़ाई हो रही थी हैदराबाद का मुखिया कौन होगा, इसी पे तो हो रही थी ना कि निज़ाम कौन बनेगा, कर्नाटक का नवाब कौन बनेगा, इसके पद पर कौन बैठेगा, दावे दावेदार कौन रहेगा। और हर एक प्रतिनिधि को, हर एक दावेदार को ब्रिटिश या फिर फ्रांस, फ्रांस जो था वो समर्थन कर रहा था। और पौंडीचेरी की जो संधि थी, इस संधि के द्वारा इस युद्ध को आपको ख़त्म कर देना है, ठीक है, ख़त्म कर देना है। इसी तरह आप तीसरी कर्नाटक वॉर के बारे में इन शॉर्ट बता दीजिए। सत्रह सौ सत्तावन से शुरू होती है और सत्रह सौ तिरसठ तक ये वॉर रहती है। यहाँ पे क्या आप यहाँ पे दो नाम पढ़ते हैं, है ना, दो नाम पढ़ते हैं, काउंट डी लाली। अब सारे जो प्रीलिम के फैक्ट थे वो सब रिकॉल कीजिए। काउंट डी लाली और आयर कूट, है ना, आयर कूट ये कौन था? ये सेनापति थे अपनी अपनी सेना के, ये ब्रिटिश से थे, है ना, ये ब्रिटिश सेना के सेनापति थे। यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ ब्रिटेन या फिर ईस्ट इंडिया कंपनी लिख दे रहा हूँ, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी। और काउंट डी लाली ये फ्रांस के सेनापति थे, ये फ्रांस की सेना के सेनापति थे। इन्हीं की लीडरशिप में ये युद्ध हो रहा था। इन्हीं, इन्हीं के लीडर, इन्हीं के लीडरशिप, इन्हीं के लीडरशिप में तीसरा कर्नाटक युद्ध हो रहा था, ठीक है। और यहाँ पे फाइनली क्या हो जाता है, ब्रिटेन जीत जाता है, है ना। ईस्ट ब्रिटे, ब्रिटिश जो ईस्ट इंडिया कंपनी है वो जीत जाती है, फ्रांस यहाँ पे हार जाता है। और सत्रह सौ तिरसठ में जो संधि हुई थी, ये तीन संधि तो याद हम लोग को रहती हैं, है ना, नहीं हो तो याद कर लो। पहला वॉर एक्सला चापल की संधि से ख़त्म होता है, दूसरा कर्नाटक युद्ध पांडिचेरी की संधि से ख़त्म होता है और तीसरा पेरिस की संधि से ख़त्म होता है, ठीक है। ये हमने इन शॉर्ट बता दिया। अब यहाँ पे मेन बॉडी में जो दूसरा भाग है, मेन बॉडी का जो दूसरा भाग है प्रभाव, प्रभाव क्या पड़ा, तो प्रभाव तो हमें समझ में आ रहा है ना कि फ्रांस, फ्रांस के द्वारा जो भी रास्ते बनाए गए थे अपने शासन के लिए, अपने प्रशासन के लिए और अपने, अपने साम्राज्य के विस्तार के लिए, उन सभी रास्तों पर, यहाँ पर रास्ता मतलब मैं रूट नहीं बोल रहा हूँ, ठीक है, रास्ते का मतलब जितना भी संघर्ष किया था फ्रांस ने अपने साम्राज्य को बढ़ाने के लिए, वो संघर्ष व्यर्थ हो गया और उस संघर्ष पर जो पूरा कब्जा था वो अंग्रेजी शासन का हो गया। मेरा कहने का मतलब ये है। और जो व्यापारिक मार्ग बनाए थे वो तो अलग चीज़ है ही।
तो यहाँ पे आप तात्कालिक भारतीय राजनीति पर जो प्रभाव पड़े कर्नाटक युद्धों के, उसमें ये तीन चार पॉइंट आप डाल सकते हैं। जैसे फ्रांस के जो भी क्षेत्र थे, फ्रांस के कंट्रोल में जो क्षेत्र थे वो अब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के कंट्रोल में आ गए, ठीक है। व्यापार, व्यापारिक जो मार्ग थे, सी रूट थे, सी रूट पर भी कंट्रोल यहाँ पे ब्रिटिश का हो गया, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का हो गया। और फाइनली फ्रांस की जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी कमज़ोर पड़ गई और कहीं कहीं पर तो पूरी तरीके से समाप्त हो गई। रिजल्ट क्या निकला? और फाइनली रिजल्ट क्या निकला? ठीक है, फ्रांस हार गया और ईस्ट इंडिया कंपनी, ब्रिटेन की ईस्ट इंडिया कंपनी जीत गई। लेकिन ये देखिए, कर्नाटक, मैसूर और हैदराबाद, हैदराबाद ये जो राज्य थे ये तो आपस में उलझते रहे ना, संघर्ष एक जो यूरोपीय शक्ति संघर्ष था इसमें उलझते रहे और अल्टीमेटली राजनीतिक स्थिरता जो थी, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, वो भी चरमरा गई, कमज़ोर पड़ गई, क्योंकि आपस में ही लड़ते रहेंगे तो जो रिसोर्सेस होते हैं सेना पर यहाँ पे विपरीत प्रभाव पड़ता है, तो स्टेबिलिटी वाली कोई बात नहीं रहेगी, है ना। पॉलिटिकल स्टेबिलिटी यहाँ पे पूरी तरीके से कमज़ोर हो जाती है। ये बात आप प्रभाव में डाल देंगे। और अगर यहाँ पे कॉन्क्लूजन की बात करें तो कॉन्क्लूजन में आपको साफ-साफ दिख रहा है निष्कर्ष क्या निकलता है। निष्कर्ष ये निकलता है कि यूरोपीय शक्ति के रूप में उभर के आता है ब्रिटेन, है ना, और भविष्य के लिए एक औपनिवेशिक शासन के लिए फाउंडेशन भी बन जाती है, आधार बन जाता है। ये दो तीन बातें कंक्लूजन में डाल देना, ठीक है। तो ये आपका पहला क्वेश्चन हो गया, कर लेंगे। तो मैंने आपको यहाँ पे फॉर्मेटिंग बता दी, क्या क्या कंटेंट रहेगा हर एक पार्ट में वो भी बता दिया। अब आपका काम क्या है, इसी को बढ़िया से आपको लिख के टेलीग्राम पे सेंड करना है, ठीक है। टेलीग्राम पे सेंड करना है। मैं, मैंने एक ग्रुप बनाया है जो सिर्फ mains test series practice practice के लिए है, उस पर आप सेंड करना, मुझे समय मिलेगा मैं चेक करके दे दूँगा, लेकिन लिखना ज़रूर, लिखना ज़रूर और सेंड ज़रूर करना, मैं एक दिन चेक करके ज़रूर दूँगा, ठीक है। चलिए, ये पहला प्रश्न था GS-1 का। अब ये तीसरा प्रश्न करते हैं, ओवरऑल तीसरा प्रश्न करते हैं। ये ज्योग्राफी का क्वेश्चन है और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सबसे पहले काम क्या करना है, सबसे पहले आपको क्वेश्चन को पढ़ना है, क्वेश्चन को समझना है और उसके जो भी सब सेक्शन हो सकते हैं, सब क्वेश्चन हो सकते हैं, यानी आपको डिवीज़न करना है क्वेश्चन का, ठीक है, डिवाइड करना है छोटे-छोटे पार्ट में। अगर पहले से डिवाइड किया हुआ है क्वेश्चन तो कोई बात नहीं, जैसे इस प्रश्न में उन्होंने खुद तोड़ के दिया है तो इसमें हमें समझ में आ रहा है ईजिली, फिर भी एक बार पढ़ो उसको ठीक से और देखो, हो सकता है कोई सब सेक्शन छूट रहा हो। जैसे वैश्विक जलवायु परिवर्तन और इसके प्रभावों पर परमाफ्रॉस्ट विगलन क्या है, परमाफ्रॉस्ट थाविंग बोलते हैं इंग्लिश में, की भूमिका बताना है, ठीक है। ये जो परमाफ्रॉस्ट थाविंग है, परमाफ्रॉस्ट विगलन जो है, इसका अफेक्ट बताना है जलवायु परिवर्तन के रिगार्डिंग।
तो एक मुख्य भाग तो ये हो गया, ठीक है, भूमिका हो गया, अफेक्ट हो गया, प्रभाव हो गया। दूसरी, दूसरा जो मेन पार्ट है इस क्वेश्चन का, परमाफ्रॉस्ट प्रभावों को कम करने के सुझाव भी बताना, ये दूसरा मेन पार्ट हो गया, ठीक है। और इससे पहले, इससे पहले आप सीधा सीधा प्रभाव तो नहीं बताने लगेंगे ना, सीधा भूमिका नहीं बताने लगेंगे। आप उससे पहले क्या बताएंगे, उससे पहले आप ये परमाफ्रॉस्ट है क्या ये बताएंगे ना पहले। तो यहाँ पे लेआउट बनाएं जल्दी से। लेआउट में क्या लिखेंगे, सबसे पहले आपको शुरुआत करना है क्वेश्चन से, ये परमाफ्रॉस्ट क्या है, है ना, ये परमाफ्रॉस्ट क्या है। उसके बाद आप बताएंगे दो तीन लाइन में ये परमाफ्रॉस्ट थाविंग क्या है, यानी ये पिघलन क्या है। पिघलन मतलब यहाँ पे मेल्ट समझिए, ठीक है, मेल्टिंग समझिए। लेकिन यहाँ पे मेल्टिंग का शब्द क्यों यूज नहीं किया जा रहा, ये सब बातें आपको बाद में समझ में आएंगी। जैसे अगर आइस की बात करें तो आइस के पिघलने को क्या बोलते हैं इंग्लिश में, मेल्टिंग बोलते हैं ना। तो आइस के संबंध में तो हम लोग यहाँ पे मेल्टिंग यूज कर देते हैं, लेकिन ये जो परमाफ्रॉस्ट है इसको, इसके पिघलने को हम लोग मेल्टिंग क्यों नहीं बोल रहे हैं, इसको पिघलना क्यों नहीं बोल रहे हैं, इसको पिघलन क्यों बोल रहे हैं, यानी थाविंग क्यों बोल रहे हैं, ये चीज़ें बाद में समझ में आएंगी। जब इसके बारे में मैं यहाँ पे सीखेंगे आप तब समझ पाएंगे। पहले तो लेआउट तैयार कीजिए, ठीक है। हमने परमाफ्रॉस्ट के बारे में बता दिया, फिर हमने परमाफ्रॉस्ट थाविंग के बारे में बता दिया, यानी पिघलन भी बता दिया। ये हमारा इंट्रोडक्शन रहेगा, यहाँ पे हम दो तीन लाइनों में, तीन चार लाइनों में बता देंगे। इसके बाद मेन बॉडी में हम लोग दिखाएंगे अफेक्ट, परमाफ्रॉस्ट थाविंग से जो जलवायु परिवर्तन में चेंजेस हो रहे हैं ये बताएंगे। तो अफेक्ट यहाँ पे हम लोग क्लाइमेट चेंज में भी बता देंगे, यहाँ पे हम लोग मानव जाति में भी बता देंगे, ठीक है, और यहाँ पे हम लोग एनिमल्स में भी बता देंगे, यहीं पे हम लोग अफेक्ट फूड चेन में भी बता देंगे, यहीं पे हम लोग अफेक्ट वाटर बॉडीज़ में बता देंगे, ठीक है। और ये लेआउट तो आप तभी बना पाएंगे ना जब इसके बारे में जान पा रहे होंगे पहले। परमाफ्रॉस्ट पिघलन अगर नहीं जानते हैं तो आपको कैसे पता चलेगा कि ये ह्यूमंस पे भी अफेक्ट करता है, ये एनिमल्स पे भी अफेक्ट करता है, ये फूड चेन पे भी अफेक्ट करता है, वाटर बॉडीज़ में यहाँ पे जल का संदूषण भी हो जाता है और पॉल्यूटेड हो जाता है वाटर। ये तो आप तब लिख पा रहे हो, तब यहाँ पे लेआउट बना पा रहे हो जब आप जान रहे हैं इसके बारे में, समझ पा रहे हैं ना मेरी बात, ठीक है। तो ये मेन बॉडी हो गई। अब यहाँ पे तीसरा पार्ट रहेगा, मेन बॉडी का जो दूसरा हिस्सा रहेगा वो सुझाव का रहेगा, ठीक है। मेन बॉडी का ये पहला हिस्सा है, मेन बॉडी का दूसरा हिस्सा रहेगा सुझाव, सुझाव, और यहाँ पे लास्ट में कॉन्क्लूजन या फिर निष्कर्ष, ठीक है। निष्कर्ष यहाँ पे नहीं भी लिखेंगे तब भी चल जाएगा, क्योंकि सुझाव जो है ये काम कर देगा निष्कर्ष का। क्लियर? तो ऐसे क्वेश्चन में आपको बचना है, जहाँ पे सुझाव पूछा गया है वहाँ पे निष्कर्ष लिखने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, आपको यहाँ पे समय बचाना है। सुझाव को ही आपको ऐसे लिखना है कि वो निष्कर्ष भी लगे और उसमें सुझाव भी हो जाए। राइटिंग प्रैक्टिस से यही तो आपको सीखना है, है ना। चलिए तो शुरू करें फिर इस क्वेश्चन को।
यहाँ पे शुरू करते हैं हम लोग। क्वेश्चन आप एक बार और पढ़ लीजिए। परमाफ्रॉस्ट थाविंग के बारे में यहाँ पे बताना है, ठीक है। बाकी मैं यहाँ पे समझा दे रहा हूँ इसके बारे में, तो आपको सब समझ में आ जाएगा। एक हर एक पॉइंट पे मैं डिस्कस कर ले रहा हूँ, फिर आप इसका उत्तर लिखना, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग परमाफ्रॉस्ट सीख लेते हैं। परमाफ्रॉस्ट, फ्रॉस्ट से तो हम लोग समझते हैं कि फ्रॉस्ट यार कोई जमी हुई चीज़ है, है ना, जमी हुई चीज़। इसको आइस बिल्कुल भी मत समझना है कि ये आइस के बहुत बड़े बड़े टुकड़े हैं या फिर ग्लेशियर हैं। इसको ग्लेशियर के अगर आप बर्फ़ ही समझ रहे हैं, परमाफ्रॉस्ट को बर्फ़ समझ रहे हैं या फिर आइस समझ रहे हैं, तो फिर इसको ग्लेशियर क्यों नहीं बोल रहे हैं, है ना। ग्लेशियर क्यों नहीं बोल रहे हैं? क्योंकि ये ग्लेशियर नहीं है, ये बर्फ़ के बड़े बड़े टुकड़े नहीं हैं, ये अलग चीज़ है, परमाफ्रॉस्ट अलग चीज़ है। यहाँ पे फ्रॉस्ट का मतलब आपको जानना है कि जमी हुई कोई चीज़ है, ठीक है। और परमा का मतलब है यहाँ पे परमानेंट, परमानेंट, परमानेंट से यहाँ पे जो डेफिनेशन में लिखा है वो लगभग दो साल का लिखा है। यदि कोई चीज़, यदि कोई चीज़ बहुत बड़े क्षेत्र में दो साल तक जमी हुई है, फ्रॉस्ट स्टेज में है, तो वो परमाफ्रॉस्ट उसे बोला जाएगा। अब आपके माइंड में क्वेश्चन आ रहा होगा कि ये चीज़ क्या है, है ना, ये जो जमी हुई है, ये मैं जो चीज़ लिख रहा हूँ ये चीज़ क्या है, यानी आप यहाँ पे कॉम्बिनेशन जानना चाह रहे हैं, है ना, कि ये परमाफ्रॉस्ट में होता क्या क्या है। परमाफ्रॉस्ट ये जो कॉम्बिनेशन होता है ये होता है सॉइल का, ये होता है रॉक्स का, ये होता है सैंड का। अब इन तीन के अलावा आपको प्लस में कर देना है आइस। अब इसको यहाँ से समझिए आप, जब बर्फ़ सॉइल को, रॉक्स को और सैंड को आपस में बांधे रहे, ठीक है, बांधे रहे, उसके बाद जो आकृति बनती है, उसके बाद जो एरिया बनता है, क्षेत्र बनता है, उसको बोला जाता है परमाफ्रॉस्ट। नहीं समझ पा रहे हैं, मैं फिर से बताने की कोशिश कर रहा हूँ। जैसे स्थल मंडल है, ठीक है, स्थल मंडल है, ये आप ऊपर खड़े हैं, ये आप ऊपर खड़े हैं, आपको नहीं पता कि नीचे क्या है, नीचे बर्फ़ है, बहुत सारी बर्फ़ है, ठीक है। इस बर्फ़ के नीचे फिर से यहाँ पे चट्टान या फिर मिट्टी या सॉइल है, ठीक है। यहाँ पे साइड साइड में भी बर्फ़ है, ठीक है, यहाँ पे साइड साइड में भी बर्फ़ है, फिर यहाँ पे फिर स्थल मंडल है, ठीक है, फिर यहाँ पे स्थल मंडल है, फिर यहाँ पे बर्फ़ है। तो आप तो यहाँ पे खड़े हैं, स्थल मंडल में खड़े हैं, और आपको ये ज़मीन लग रही है, आप बिल्कुल नहीं कहेंगे कि हम बर्फ़ पे खड़े हैं, लेकिन बर्फ़ नीचे है, ठीक है, बर्फ़ नीचे है, यानी ये जो साइड साइड में बर्फ़ दिख रही है या फिर चारों तरफ ये बर्फ़ दिख रही है, बीच बीच में आपको चट्टानें भी दिख रही हैं, ये ज़मीन के अंदर है दरअसल, ठीक है, ये ज़मीन के अंदर है। तो ये जो बाहर वाली बर्फ़ इन सब चीज़ों को जो बांधे हुई है, सॉइल को, रॉक्स को, चट्टानों को, ये जो आकृति होती है इसे बोलते हैं परमाफ्रॉस्ट। अब आप फिगर देखिए तब आप इसको क्लियर समझ पाएंगे। अब यहाँ पे देखिए, ये हिस्सा आपको दिख रहा है और ये वाला हिस्सा दिख रहा है, ये हिस्सा दूसरा वाला हिस्सा ये इसी से जुड़ा हुआ था, और ये आपको बीच बीच में जहाँ पे मैं मार्क कर रहा हूँ ये बर्फ़ है, है ना, ये बर्फ़ है पूरी, और ये भी बर्फ़ है, यानी ये एक समय यहाँ पे जुड़े हुए थे। और ऊपर से आपको क्या लग रहा है, ऊपर से तो मैदान लग रहा है पूरा, लग ही नहीं रहा था कि नीचे बर्फ़ है।
और जब ये बर्फ़ पिघल गई, इसका जब विगलन हो गया, तो फिर ये वाला हिस्सा अलग हो गया, ये टूट के अलग हो गया। तो यहाँ पे आप समझ पा रहे हैं ना कि यही बर्फ़ है जो इस इस वाले भाग को और इस वाले भाग को बांध के रखी थी। यानी इसमें चट्टानें भी हो सकती हैं, आपको यहाँ पे सैंड दिख ही रही है, यहाँ पे सॉइल दिख ही रही है, इन सबको बांधे रखी थी, है ना। ये बर्फ़ ही सॉइल को, रॉक्स को और सैंड को यहाँ पे बांधे रखी हुई थी। ऐसी आकृति को बोलते हैं परमाफ्रॉस्ट। यहाँ पे मैं आपको और भी इमेजेस दिखा दे रहा हूँ तो आपको क्लियर हो जाएगा। ये देखिए, ये हिस्सा दिख रहा है, ये आपको, ये परमाफ्रॉस्ट है। ये है तो पूरा ही परमाफ्रॉस्ट, लेकिन यहाँ पे ये जो बर्फ़ का हिस्सा है ये बांध के रखी है इस वाले हिस्से को और इस वाले हिस्से को। अब मान लीजिए ये वाला हिस्सा अगर पिघल गया, बर्फ़ वाला हिस्सा तो ये बीच वाला है, अगर ये पिघल गया तो ये तो पूरा हिस्सा धंस जाएगा ना, ये पूरा हिस्सा धंस जाएगा। और आप इसी हिस्से पे अगर मान लो बहुत बड़ा सा रेलवे ट्रैक बनाए हैं, रोड बनाए हैं, नेशनल हाईवे बनाए हैं या फिर हवाई पट्टी बनाए हैं, तो क्या होगा, साथ में ये भी धंसेगा। चलिए ये तो छोटी छोटी आकृति मैंने बताया। मान लीजिए इसके ऊपर बहुत बड़ा सा पावर प्लांट बनाया, थर्मल पावर प्लांट बनाया, तो वो भी धंस जाएगा। तो इससे सोचिए कितने कितने बड़े स्तर पर नुकसान हो सकता है, कितने बड़े स्तर पर कैजुअल्टी हो सकती हैं। और यहाँ पे जो पहले से डेवलप था इकोसिस्टम, ये जो सॉइल इकोसिस्टम पहले से था, ये भी चौपट हो गया इसके पिघलने से। क्लियर है? ये अभी तक आपने सीखा कि परमाफ्रॉस्ट क्या है और परमाफ्रॉस्ट विगलन क्या है। परमाफ्रॉस्ट एक आकृति है, ठीक है, ये कॉम्बिनेशन है, ये सीख लिया आपने। और विगलन क्या है, जब यही बर्फ़ आप पिघला दोगे तो विगलन हो जाएगा, और उससे पिघलने से होगा क्या, ये भी आपने एक मोटी मोटी पिक्चर देख ली। अब वापस क्वेश्चन पे आइए, ये इंट्रो में लिख लेंगे इतना। अब इसी को मैंने जो समझाया इसी को आपको लिख देना है इंट्रोडक्शन में, ठीक है, पहले पैराग्राफ में। क्लाइमेट चेंज को ये कैसे अफेक्ट कर रहा है और बाकी सब चीज़ों को कैसे अफेक्ट कर रहा है। देखिए अभी आपने परमाफ्रॉस्ट देखा, यहाँ पे आइस का बहुत बड़ा रोल है, है ना, आइस का बहुत बड़ा रोल है, क्योंकि आइस ही सबको बांधे रखी है। वो त्यौहार जो हम लोग के यहाँ मकर संक्रांति होता है ना, गुड़ के लड्डू बनते हैं, और जो चना भूजा वाला जो भूजा होता है, भूजा को ऊपर चिपका देते हैं गुड़ की सहायता से, गुड़ को पिघला के। तो वही चीज़ समझ लीजिए, अगर एक गुड़ पिघल गया तो क्या होगा, पूरा लड्डू ढह जाएगा। बिल्कुल सेम स्थिति है परमाफ्रॉस्ट की। तो यहाँ पे आप लड्डू की आकृति से समझ सकते हैं कि इस लड्डू में जैसे पिघला हुआ गुड़ पूरे लड्डू को बांध के रखा है ना, और उस लड्डू में क्या क्या है, चूरा भी है ना, हो सकता है आप लोग कुछ और बोलते हो, और उसके उसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स भी हैं, सबको बांधे रखा है। वही चीज़ यहाँ पे परमाफ्रॉस्ट भी है, यहाँ पे आइस सॉइल को बांध के रखी है, रॉक्स को बांध के रखी है, ठीक है, वही आकृति है, बीच में फंसी है बर्फ़, उस बर्फ़ को पिघला देना है तो बाकी पूरी आकृति को ढहा देना है, यही चीज़ है, आसान है। अब यहाँ पे अफेक्ट देखिए, आपने आइस देखा, आइस क्या होता है? बहुत लो टेम्परेचर पे होता है, ठीक है। लो टेम्परेचर करता क्या है? लो टेम्परेचर से क्या होता है? अपघटन नहीं हो पाता है, है ना, डीकम्पोजिशन नहीं हो पाता है। समझिए इस बात को बहुत अच्छी तरीके से, ये कितना कितना भयंकर अफेक्ट करता है क्लाइमेट चेंज पर, आप यहाँ पे सोच भी नहीं सकते। और हम लोग हम लोगों को तो कुछ पता ही नहीं चलता है कि ये सब भी मतलब एक्टिव कंडीशन में है, ये हो रहा है। ये जो आपने परमाफ्रॉस्ट की भी आकृति देखी, इसमें सॉइल भी है, ठीक है, इसमें सैंड भी है, इसमें रॉक्स भी हैं, और इसको पूरा बर्फ़ बांध के रखी है, है ना, बर्फ़ बांध के रखी है। इसका मतलब है कि ये पूरा भाग या फिर ये पूरा एरिया या ये पूरा हिस्सा, ठीक है, या ये पूरा क्षेत्र पूरा ठंडा है, है ना, इसका टेम्परेचर भी पूरा डाउन है। यानी यहाँ पे जो इस सॉइल में जो भी बैक्टीरिया हैं, जो भी बैक्टीरिया हैं या फिर जो भी फॉसिल्स हैं, या फिर इसको बोल लीजिए या जो भी ऑर्गेनिक मैटर हैं इस पूरे क्षेत्र में, ठीक है, इस पूरे क्षेत्र में जो भी ऑर्गेनिक मैटर हैं ये भी ठंडी स्टेज में है। और जब ठंडी स्टेज में रहेंगे तो इनका अपघटन नहीं हो पाएगा, है ना, अपघटन नहीं हो पाएगा। अब देखिए, अब आप विगलन कराइए, अब आपको विगलन करा देना है। बर्फ़ को जब आप पिघला देंगे तो ये जो पूरी आकृति थी ये मिट जाएगी, है ना, ये इरोड हो जाएगी या ढह जाएगी, कुछ भी बोल लीजिए। तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब है कि अब टेम्परेचर राइज हो रहा है, क्योंकि बर्फ़ तो पिघल रही है, और टेम्परेचर जैसे ही राज राइज करेगा तो ये अपघटन होना स्टार्ट हो जाएगा, है ना, डिकम्पोजिशन स्टार्ट होने लग जाएगा। किसका? इन ऑर्गेनिक मैटर का, जो इस क्षेत्र में कई सालों से फंसे हुए थे, है ना, जो जिनका अपघटन हो नहीं पा रहा था। लेकिन जैसे ही ये विगलन हुआ, परमाफ्रॉस्ट थाविंग का प्रोसेस स्टार्ट हुआ, तो ये अपघटन होना स्टार्ट हो गया इन ऑर्गेनिक मैटर्स का। और जब भी अपघटन होता है तो आपने पढ़ के रखा है साइंस में, पढ़ के रखा है कि नहीं, कि जब भी ऑर्गेनिक मैटर का अपघटन होना स्टार्ट होता है, डिकम्पोजिशन स्टार्ट होता है, तो कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है, मीथेन गैस निकलना स्टार्ट हो जाती है। और ये क्या है? यही तो भाई ग्रीन हाउस गैसेस हैं। इसका मतलब सीधा सा है कि अगर परमाफ्रॉस्ट थाविंग हो रही है तो वो सीधा सीधा अफेक्ट कर रही है क्लाइमेट चेंज को, ग्लोबल वार्मिंग ये बढ़ा रही है, पृथ्वी का जो टेम्परेचर है वो राइज करा रही है, एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर बढ़ रहा है, तो इसी से ग्लोबल वार्मिंग हो रही है। तो ये विगलन का इतना खतरनाक अफेक्ट है। इन सब में बैक्टीरिया भी हो सकता है, इन सब में वायरस भी हो सकता है। ये इतने दिन से सोए पड़े थे, अभी अचानक से जागे विगलन के बाद। और जब भी ये अचानक से जागने वाली बात होती है, या फिर इनको दूसरी भाषा में बोल लीजिए, ये न्यू माइक्रोब्स हैं अब, है ना, न्यू माइक्रोब्स हैं। और न्यू माइक्रोब्स अफेक्ट ज़्यादा करते हैं, ये तबाही ज़्यादा मचाते हैं, है ना, ये तबाही ज़्यादा मचाते हैं। और फाइनली क्या होगा, इससे जानवर सिक होगा, है ना, ह्यूमन मानव जाति भी यहाँ पे बीमार पड़ेगी, है ना, रिसर्च ये बताती है कि बहुत सारी परमाफ्रॉस्ट आकृतियाँ ऐसी हैं कि जब परमाफ्रॉस्ट थाविंग ये जो प्रोसेस स्टार्ट हुआ तो उस आकृति में, उस आकृति में चार लाख चार लाख वर्ष पुराने इनको माइक्रोब्स मिले हैं रिसर्च में। सोचिए, तो जो इतने सालों से सो रहे थे बैक्टीरिया वायरस, ये अचानक से जागेंगे तो फिर ये तबाही मचाएंगे। तो ये क्लाइमेट चेंज के साथ साथ मानव जाति पर भी अफेक्ट कर रहे हैं, जानवरों की जाति पर भी अफेक्ट कर रहे हैं, प्लांट जाति पर भी ये अफेक्ट कर रहे हैं, और ये पानी को भी पॉल्यूट करते हैं, ठीक है। पानी भी इससे पॉल्यूटेड होता है, और अगर पानी पॉल्यूट हो गया तो फिर क्या होगा, ये सीधा फूड चेन को अफेक्ट करेगा, है ना, फूड चेन को अफेक्ट करेगा। और जब भी कोई चीज़ फूड चेन को अफेक्ट करती है तो फिर कोई बच नहीं पाता है, क्योंकि फूड चेन सबको समेट लेती है। तो ये सारे अफेक्ट आपको बता देना है, ठीक है। अच्छा खासा आपके पास कंटेंट हो गया, लिख लेंगे। तो यहाँ पे शुरुआत किससे की थी, हमने परमाफ्रॉस्ट समझा दे समझा दिया था, और परमाफ्रॉस्ट थाविंग क्या होती है ये भी हमने एग्जामिनर को समझा दिया अपनी कॉपी में। उसके बाद हमने मेन बॉडी भी लिख दी, मेन बॉडी के मेन बॉडी का भी एक हिस्सा लिखा, प्रभाव, ठीक है। सुझाव क्या रहेंगे, सुझाव मेन बॉडी का जो दूसरा हिस्सा है वो सुझाव था। आपने अफेक्ट में देखा था कि ये जो ग्रीन हाउसेस गैस रिलीज हो रही थी अपघटन के दौरान, कार्बन डाइऑक्साइड निकल रही थी, मीथेन गैस निकल रही थी, लेकिन निकली कैसे, अपघटन से निकली। और ये अपघटन कैसे हुआ, टेम्परेचर राइज हुआ था। तो इस टेम्परेचर राइज नहीं कराओ ना, अगर ये टेम्परेचर राइज नहीं होगा तो परमाफ्रॉस्ट जो आकृति है वो परमाफ्रॉस्ट की ही स्टेज में रहेगी, है ना, वो पिघल नहीं पाएगी तो कुछ होगा ही नहीं। तो टेम्परेचर राइज कैसे हो रहा है, टेम्परेचर राइज कार्बन डाइऑक्साइड से होता है। यानी यहाँ पे देख रहे हैं, अगर मानव के द्वारा कम कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन किया जाएगा तभी हम परमाफ्रॉस्ट से जो कार्बन डाइऑक्साइड निकल रही है उससे बच पाएंगे। सीधा सीधा रिवर्सिबल प्रोसेस है, है ना। अब आप इसको समझ पा रहे होंगे। तो यहाँ पे एक सुझाव तो यही हो गया कि ये जो टेम्परेचर राइज हो रहा है इसको रोका जाए। और रोका कैसे जाएगा, तो रोकने के लिए तो हर मंच पे बात हो ही रही है, है ना, हर मंच पे बात हो रही है। U N F C C का ही ले लो, यहाँ पे बात होती रहती है क्लाइमेट चेंज को लेके, या फिर पेरिस एग्रीमेंट को ले लीजिए, या फिर क्योटो प्रोटोकॉल के लिए ले लीजिए, या फिर मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल को ले लीजिए। जो भी ये प्रोटोकॉल बोलते हैं, देशों को निर्देश देते हैं, जो भी इनके एग्रीमेंट में है, अगर हर देश इनको फॉलो करेगा तो काफ़ी हद तक टेम्परेचर राइज नहीं होगा, ठीक है। वो बात अलग है कि यहाँ पे कंट्रीज़ फॉलो नहीं करती हैं सारी चीज़ें। तो दूसरा सुझाव आप दे, ये दे सकते हैं। तीसरा सुझाव में यहाँ पे न्यू टेक्नोलॉजी यूज़ कर सकते हैं आप, न्यू टेक्नोलॉजीज़ का यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा यूज करना चाहिए। मतलब मैं किस रिस्पेक्ट में बात कर रहा हूँ, परमाफ्रॉस्ट की निगरानी के लिए, सर्विलांस के लिए, ठीक है। क्योंकि परमाफ्रॉस्ट की के सर्विलांस के लिए या फिर इनके इस, इनके रिसर्च से संबंधित ऐसा कोई इंस्टीट्यूट थोड़ी ना है, तो ये सारी चीज़ें होना चाहिए, ठीक है।
व्यक्तिगत स्तर पर हम लोग पेड़ लगाने की बात कर सकते हैं कि भाई ज़्यादा से ज़्यादा फॉरेस्टेशन होना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा फॉरेस्टेशन होना चाहिए ताकि ये कार्बन डाइऑक्साइड मान लीजिए निकल भी रही है इतनी ज़्यादा मात्रा में तो इनको ईट करने वाले भी रहें चीज़ें, इनको खाने वाले, खाने वाली भी स्पीसीज़ रहें। और वो वो स्पीसीज़ कौन सी है? वो स्पीसीज़ पेड़ है है ना? पेड़ ही इनको इनटेक करता है कार्बन डाइऑक्साइड को। तो ये सारी बातें अब अफेक्ट में लिखना है, ठीक है? ये सॉरी सुझाव में लिखना है। आप और भी सोच के लिख सकते हैं, ठीक है? आप सोचेंगे तो तमाम तमाम आपको लिखने के लिए आप पॉइंट्स मिल जाएंगे। अब यहाँ पे निष्कर्ष की बात कर लेते हैं, ठीक है? निष्कर्ष में क्या लिखेंगे? निष्कर्ष में तो यार यही करना है जो अभी आपने देखा, पेरिस देखा, क्योटो देखा, मॉन्ट्रियल देखा, U N F C C C देखा। एक इंस्टीट्यूट को और जोड़ सकते हैं जो कॉम्बैटिंग डिजर्टिफिकेशन होता है, इसको इसको भी लिख सकते हैं। मतलब जितने भी इन्वायरमेंट से संबंधित आप जानते हैं ना, वो सब लिख देना। अगर आपके पास समय रहेगा तो आप दो तीन पॉइंट और जोड़ सकते हैं। निष्कर्ष में यही लिखिए कि ये जो, ये जितने सारे प्रोविजंस हैं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हो रहे हैं, मतलब एक मल्टी डायमेंशनल अप्रोच की ज़रूरत है, है ना? मल्टी डायमेंशनल अप्रोच की ज़रूरत है और साथ साथ में इंडिविजुअल इंडिविजुअल लेवल पे भी हर किसी को काम करने की ज़रूरत है, ठीक है। जैसे यहाँ पे आप अपनी बात प्रूव किस किससे कर सकते हैं, आप अपने देश के एग्जाम्पल से कीजिए। जैसे लाइफ जो एक इनिशिएटिव निकाला था मोदी जी ने, life style for life style for environment, है ना। अगर व्यक्तिगत स्तर पर बात करेंगे तो आप इस एग्जाम्पल से प्रूव कर सकते हैं और एग्जामिनर खुश हो जाएगा, इसको देख के ही खुश हो जाएगा। तो ये बातें आप निष्कर्ष में डालेंगे। क्लियर है, कर लेंगे। अब बढ़िया से मैं इसका उत्तर आप लिख के बताइए। हमने आपको सारी चीज़ें बता दी हैं, सारे फैक्ट बता दिए हैं, सारा लेआउट भी बता दिया कि आपको किस पार्ट में क्या-क्या लिखना है। बस आपको यहाँ पे क्या करना है, छाप देना है। बस आप लिखिए, ठीक है, आप बस लिखिए जो भी आपने सीखा वीडियो से उसको लिखिए और टेलीग्राम पे सेंड कीजिए। टेलीग्राम चेक कर लेना, उस पर लिंक सेंड कर दूंगा जो राइटिंग प्रैक्टिस वाला टेलीग्राम है, ठीक है। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया।